पेशाब करते समय बोल दे ये तीन शब्द, स्त्री संबंध करने खुद बुलाएगी, मर्द जरूर देखे। जी हाँ भक्तों, यदि आप किसी से सच्ची मोहब्बत करते हैं और सच्चा प्यार करते हैं और वह स्त्री पुरुष आपसे प्यार नहीं करता या नहीं करती, आप चाहते हैं वह भी आपसे प्यार करने लगे, आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाए, आपकी मोहब्बत में तड़पने लगे, आप जैसे जैसे उससे चाहें वह वैसे वैसे करने लगे, तो आज हम आपके लिए मोहब्बत में जीत हासिल करने का, प्यार में जीत हासिल करने का बड़ा ही पावरफुल और एक असली वशीकरण विधि आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इस विधि को आप कर देते हैं तो यकीन मानिए पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को अपनी मोहब्बत में बेचैन कर सकते हैं, अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं, अपने प्यार में उसको गुलाम बना सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ आपको करना क्या है। किसी भी दिन इस विधि को कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए दिन का भी कोई विशेष वो नहीं है, किसी भी दिन इस विधि को किया जा सकता है, कोई भी कर सकता है, किसी के लिए भी कर सकता है, फिर चाहे वह स्त्री पुरुष कोई आपका पति हो, पत्नी हो, गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, कोई भी हो, किसी के लिए भी आप इस विधि को कर सकते हैं। आपको करना क्या है चलिए मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा। इस तरह से आपको एक कोरा कागज़ ले लेना है, ठीक है। कोरे कागज़ के ऊपर इस तरह से आपको एक बॉक्स सा बनाना है, ठीक है। इसको आपको तीन भागों में इस तरह से बना लेना है, यानी तीन खाने इसके अंदर आपको बना देने हैं। ध्यान से देखिएगा जिससे कि कहीं पर आपसे कोई गलती न हो जाए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करना है, उसका चेहरा अपने दिलो दिमाग में आपको बसाना है। और भक्तों आपसे हाथ जोड़ करके विनती है कि इसका गलत प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है और पूरे यकीन के साथ इस विधि को आपको करना है। ये वशीकरण का पावरफुल और शक्तिशाली नंबर है नौ नौ नौ, ये आपको लिख देना है, ठीक है। नाइन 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 यहाँ पर आपको लिखना है फला बिन फला, ठीक है, ये आपको लिख देना है। मतलब कि यहाँ पर उसका नाम लिखना है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं और उसकी माँ का आपको नाम लिख देना है, ठीक है। प्लस यहाँ पर अपना नाम लिख देना है, जो भी आपका नाम है वो नाम, अपना नाम यहाँ पर लिख दीजिए, ठीक है। लिखने के बाद इसके ऊपर आपको और कुछ नहीं करना, बहुत ही आसान विधि है। दो आपको लौंग लेनी है, ठीक है, फूल वाली लौंग इस तरह की, ठीक है। ये आपको एक उसके नाम के ऊपर और एक अपने नाम के ऊपर रख लेनी है। रखने के बाद आपको एक मंत्र हम बता रहे हैं, ये मंत्र आपको बोलना है। कैसे बोलना है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। त्रीम त्रीम त्रीम, ठीक है। कितनी बार बोलना है इसको, मतलब कि आपको इसको ले जा कर के चौराहे पर जाना है। चौराहे पर जा कर के आपको कागज़ को और लौंग को इस तरह से कागज़ के अंदर फोल्ड कर लेना है, मोड़ लेना है। अब इसको अपने पैर के नीचे आपको कागज़ को रख लेना है। रखने के बाद आपको जो है पेशाब करना है, चौराहे पर जाना है, ठीक है। चौराहे पर जा कर के इसको करना है, अपने सीधे पैर के नीचे आपको इसको रखना है, ठीक है। और पेशाब करना है आपको, ये बोलना है त्रीम त्रीम त्रीम। कितनी बार बोलना है इसको? कम से कम आपको सात बार बोलना है, ठीक है। और इसकी कोई लिमिट नहीं है, आप जब तक आपका पेशाब आए तब तक आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। बस आपको इतना सा कार्य करना है और कागज़ को वहीं पर छोड़ देना है और अपने घर चले आना है, पीछे मुड़ करके आपके बिल्कुल नहीं देखना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है। इतना करने के बाद आप देखेंगे जिसके लिए भी यह विधि आपने की है वह आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगी, आपकी मोहब्बत में तड़पने लगेगी, तुरंत आपके पास चला आएगा, चली आएगी, आपसे संपर्क बनाने की कोशिश करेगा, करेगी।